नमस्कार दोस्तों, welcome to World Affairs. मैं हूं Prashant Dhawan और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एयर पावर टीमिंग सिस्टम के बारे में। दुनिया भर में आज के समय ये सिस्टम डेवलप किए जा रहे हैं और इनको बताया जाता है कि ये है भविष्य एयर वॉरफेयर का। नाउ इन सिस्टम्स का कॉन्सेप्ट क्या है? कॉन्सेप्ट आपके सामने है। कॉन्सेप्ट ये है कि एक मैन्ड एयरक्राफ्ट, अब आज के समय आप अगर देखो सुखोई तीस, तेजस, रफाल, ये बेसिकली एक फाइटर एयरक्राफ्ट है जिसको एक ह्यूमन बीइंग पायलट करता है। एयर पावर टीमिंग सिस्टम ये कहता है कि क्यों ना एक मैन्ड एयरक्राफ्ट के साथ हमेशा कुछ ड्रोन्स फ्लाई करें। इस तरीके से इसकी प्रोटेक्शन के लिए, इसको एक्स्ट्रा वेपन्स प्रोवाइड करने के लिए, डीप पेनेट्रेशन ऑपरेशंस में आसानी के लिए क्यों ना एयर पावर टीमिंग सिस्टम को डेवलप किया जाए दुनिया भर में। और इस पर कई कंपनीज काम कर रही है। प्राइमरली मैं कहूंगा बोइंग इस पर काफी काम कर रहा है। ना बोइंग की जो वेबसाइट है ये मैं पहले आपको दिखाता हूँ। नाउ बोइंग है एक अमेरिकन कंपनी और यहाँ पे आप देख पाओगे ये इनकी वेबसाइट में एक सेपरेट, um, इन्होंने सेक्शन बना रखा है for air power teaming system और ये इनका कॉन्सेप्ट है। इस टाइप के ये ड्रोन्स डेवलप कर रहे हैं जो हमेशा साथ उड़ेंगे एक फाइटर एयरक्राफ्ट के। अगर मैं आपको इसकी कुछ इमेजेस दिखाऊं यहाँ पे स्क्रॉल करके, या, या यहाँ पे आप देख पाएंगे तो ये इसका कॉन्सेप्ट है। अभी भी इसको डेवलप कर रहे हैं और, अ, काफ़ी तेज़ी से इसको डेवलप किया जा रहा है बाय बोइंग। और इनकी, अ, I think एक डेडलाइन है कि 2023-24 तक ये चाहते हैं कि यूएस नेवी, एयरफोर्स और इवन ऑस्ट्रेलियन नेवी और एयरफोर्स के लिए, अ, इस टाइप के सिस्टम्स ये प्रिपेयर करें। और यहाँ पे आप देखोगे ये दृश्य, ये जो आप देख रहे हैं, ये बहुत ही कॉमन हो जाएगा इन द नियर फ्यूचर. एक फाइटर एयरक्राफ्ट, उसके आसपास एक पूरा टीमिंग सिस्टम। नाउ क्या ये फाइटर एयरक्राफ्ट बाकी ड्रोन्स को कंट्रोल कर रहा है? जी हाँ, बिल्कुल। फाइटर एयरक्राफ्ट में बैठ के पायलट को इतनी ट्रेनिंग दी जा चुकी होगी कि ये आराम से जो बाकी ड्रोन्स हैं इनको कंट्रोल करे। और ऑब्वियस ही बात है, ये सिस्टम भी ये इतना आसान बनाएंगे कि पायलट को ज़्यादा यहाँ पर फोकस ना करना पड़े। अब एक और क्वेश्चन ये होगा कि क्या ये ड्रोन्स मिसाइल शूट करेंगे या फिर बस हिट करेंगे किसी एयरक्राफ्ट को? दोनों एक्चुअली। यहाँ पर मिसाइल भी होंगे इनके अंदर, ये मिसाइल शूट कर सकते हैं। अ, उसके अलावा अगर मान लो कि डेस्परेट सिचुएशन है, इनके पास कोई एम्यूनेशन है नहीं, सामने दुश्मन का एयरक्राफ्ट है, तो बिल्कुल ये ड्रोन अपने आप को एक वेपन बना के खुद हिट भी कर सकता है उस एयरक्राफ्ट को। उस सब के अलावा ये भी बात की जा रही है कि एज टेक्नोलॉजी प्रोग्रेसेस हम इनमें रेडार्स और you know बहुत कुछ ऐड कर सकते हैं। और ये ड्रोन्स ना सिर्फ फाइटर एयरक्राफ्ट, जो ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट होते हैं उनके आसपास भी इस तरीके से फ्लाई करेंगे और इंश्योर करेंगे कि यहाँ पे कोई अटैक ना हो जाए। कुछ डॉक्यूमेंट्स मैंने पढ़े हैं, वहाँ पे यही बताया जा रहा है कि ये भी पॉसिबिलिटी है कि इन द फ्यूचर कि अगर मान लो इस एयरक्राफ्ट की तरफ एक मिसाइल बढ़ रहा है और एक ड्रोन ने उसको स्पॉट कर लिया, तो ये ड्रोन खुद को सैक्रिफाइस कर सकता है इस एयरक्राफ्ट को बचाने के लिए। इस पर भी ये लोग काम कर रहे हैं। सो, जहाँ पर बोइंग ये सब कर रहा है और कई और कंपनीज भी इस टेक्नोलॉजी पे काम कर रही है, इंडिया में भी हम लोग पीछे नहीं हैं। आपके जान के काफ़ी खुशी होगी कि इंडिया में भी हम इस टाइप के ड्रोन्स डेवलप कर रहे हैं और इंडियन ड्रोन्स एक्चुअली कंसेप्चुअल तरीके से आप अगर देखें तो इन ड्रोन से काफ़ी एडवांस भी दिखते हैं। और आप सब लोगों के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है, आप लोग कल जीत सकते हैं एक हज़ार रुपये के Amazon gift voucher UPSC exams को आंसर करते हुए। जी हाँ, सिंपली आपको जाना है गूगल प्ले स्टोर पे, यहाँ पर क्लिक करो और यहाँ पे डाउनलोड कर लो Unacademy की लर्निंग ऐप। यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये डाउनलोड करने के बाद यहाँ पर रजिस्टर कर लेना, ठीक है। रजिस्टर करने के बाद जब यहाँ पे आप अंदर जाओगे तो आपको नीचे ना यहाँ पे आपको दिखेगा लिखा होगा टेस्ट, टेस्ट पे क्लिक कर दो। फिर यहाँ पे लिखा हुआ आएगा ऐसे कॉम्बैट, कॉम्बैट पे क्लिक कर दो और यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो आपसे पूछेंगे एक कोड, कोड यहाँ पे डाल देना PD10 और आप हो जाओगे यहाँ पर एनरोल। और कल सात तारीख को सुबह होगा इसका टेस्ट। और अगर आप इस टेस्ट में अच्छी परफॉर्मेंस देते हो, आप टॉप हंड्रेड में आते हैं, तो आप हज़ार रुपये का अमेजॉन गिफ्ट वाउचर भी जीत सकते हैं। सो अटेम्प्ट करिए, ये बहुत अच्छी आपकी प्रैक्टिस भी होगी यहाँ पर UPSC प्रीलिम्स की, और आप अमेजॉन गिफ्ट वाउचर भी यहाँ पर जीत सकते हैं। So good luck to all of you. तो इस टाइप के जो ड्रोन्स हैं ये फाइनली सामने आए थे aero india 2021 में। H A L Hindustan Aeronautics Limited इस टाइप के ड्रोन्स डेवलप कर रहा है और यहाँ पे आप देख पाएंगे ये फोटो है वॉरियर ड्रोन की। ये सबसे ज़्यादा चर्चित है आज के समय, बहुत इस पर आर्टिकल लिखे जा रहे हैं। ये भी उसी तरीके से काम करेगा जैसे बोइंग का ड्रोन काम करता है, मगर एच ए एल यहाँ पे नहीं रुका। इन्होंने टोटल इस टाइप के जो ड्रोन सिस्टम्स हैं ये बनाए हैं तीन, और इसको ये अभी भी डेवलप कर रहे हैं अंडर प्रोग्राम कैट्स। इसकी फुल फॉर्म है कॉम्बैट एयर टीमिंग सिस्टम। घूम फिर के देखो एयर टीमिंग सिस्टम, ये जो वर्ड्स है ना आने वाले समय में आपको बहुत सुनने में आएंगे। चाइना भी डेवलप कर रहा है इसको, आई थिंक जापान भी डेवलप कर रहा है, मैंने कुछ रिपोर्ट्स पढ़ी थी। रशिया ऑब्वियसली इसमें काफ़ी इंटरेस्टेड है, रशिया सीक्रेटली इसको प्रिपेयर कर रहा है। मुझे कुछ उसकी इमेजेस, कोई डॉक्यूमेंट्स इसके द्वारा मिले नहीं रशिया के, बट ओवरऑल दुनिया भर की कंट्रीज एयर टीमिंग सिस्टम्स आज के समय डेवलप कर रही हैं और इंडिया इसको डेवलप कर रहा है अंडर दी कैट्स प्रोग्राम। और ये है यहाँ पे आपके सामने हमारा बेसिक कॉन्सेप्ट। अब यहाँ पे आप देखो ये ऊपर एक फाइटर एयरक्राफ्ट है, ठीक है, नीचे यहाँ पे है कैट्स वॉरियर। अब देखो ड्रोन के यहाँ पर तीन टाइप हैं, एक तो है कैट्स हंटर, यहाँ पे आप देखोगे कैट्स हंटर, फिर है कैट्स अल्फा, और फिर तीसरा सबसे भारी भरकम और बड़ा है कैट्स वॉरियर। कैट्स अल्फा और कैट्स हंटर, इनको तो आप सीधा लोड कर सकते हो एयरप्लेन को, एयरप्लेन इनको कैरी करके जा सकता है और कभी भी उड़ते समय ये ड्रोन्स को ये रिलीज कर सकता है। तो ये बिल्कुल अलग टाइप के हैं। जो कैट्स वॉरियर है ये अलग से टेक ऑफ करेगा। और यहाँ पे आप देखोगे कि कैट्स वॉरियर में इन्होंने मिसाइल लगा रखा है। मिसाइल यहाँ पे एक आप देख पाएंगे ये है S A A W D R D O, सौ मिसाइल से ये लेस है।
ये मिसाइल शूट भी कर सकता है और जैसे मैंने आपको बताया डेस्परेट सिचुएशन में ये सीधा एनिमी के एयरक्राफ्ट को हिट भी कर सकता है। और अगर कोई इंडिया का एयरक्राफ्ट इन द फ्यूचर ये सारे ड्रोन्स रिलीज करता है तो आपके सामने ये दृश्य होगा। ये तो है कैट्स अल्फा ड्रोन्स, ये काफ़ी छोटे हैं, फिर इनसे बड़े होंगे कैट्स हंटर ड्रोन, फिर इनसे भी बड़े हैं कैट्स वॉरियर। कैट्स हंटर अपने आप में मुझे लगता नहीं है मिसाइल शूट कर सकते हैं। मिसाइल शूट करने की जो कैपेसिटी है ये कैट्स वॉरियर के पास ही है। तो अगला क्वेश्चन आपके माइंड में ये होगा कि कब तक हमारे देश में ये रेडी हो जाएंगे, कब तक हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इस टाइप के ड्रोन्स हमारे एयरक्राफ्ट यूज़ करना स्टार्ट कर दें। अभी के लिए टारगेट बताया जा रहा है 2024-25, हो सकता है 26 के आसपास भी डेडलाइन पहुंच जाए, क्योंकि ये प्रोग्राम बहुत ही कॉम्प्लेक्स होता है और इसको डेवलप करने में डेफिनेटली टाइम तो लगेगा। और क्या ये ड्रोन्स हम किसी भी एयरक्राफ्ट में यूज़ कर सकते हैं? देखिए, मोस्ट प्रॉब्ली जो एयरक्राफ्ट हमारे पास इस वक्त हैं उसमें ऑब्वियसली इसको डिप्लॉय हम कर पाएंगे। सुखोई 30, प्रॉब्ली रफाल, तेजस। तेजस में मैं देखना चाहूँगा कि ये ड्रोन्स कैसे काम करते हैं। I think it will be absolutely wonderful. और इससे तेजस का जो एक्सपोर्ट पोटेंशियल है ये भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, बहुत सी कंट्रीज इंटरेस्टेड होंगी ये परचेज करने में। और इंडिया ऑब्वियसली अगर एच ए एल इसको प्रिपेयर कर लेता है तो ये बोइंग के वेरिएंट से काफ़ी सस्ता भी होने वाला है। नाउ यहाँ पे आप यही पूछेंगे कि दुनिया भर की कंट्रीज इन सिस्टम्स में इतनी इंटरेस्टेड हैं क्यों? ऑलरेडी हम लोग काम कर रहे हैं on hypersonic missiles, supersonic missiles, तो अचानक से ड्रोन्स की क्या ज़रूरत आन पड़ी? देखो, इनकी अपनी नीड है। अगर मान लो आप एक ऐसे बैटलफील्ड में हो जहाँ पर ज़मीन पर बहुत सारे एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइल हैं, एस ए एम्स हर जगह है आपके आसपास, और आपको डर है कि जो पायलट है आपका उसके प्लेन को नुकसान ना हो जाए, तो सबसे ईजी काम यहाँ पर यह रहेगा कि एक ड्रोन को यहाँ पे आप आगे भेज दो। और इवन दो इन ड्रोन्स में एक स्टेल्थ फीचर है, आप अगर चाहें तो इनको यूज़ भी कर सकते हैं टू टेस्ट अ फील्ड के वहाँ पे कितने एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइल्स वहाँ पे डिप्लॉयड हैं, कितने सिस्टम्स वहाँ पे डिप्लॉयड हैं, तो ये पायलट को काफ़ी हद तक सेफ रख सकते हैं। ये ऑफेंसिव और ओवरऑल ये ऑफेंसिव कैपेबिलिटी भी काफ़ी हद तक बढ़ा देते हैं एक एयरक्राफ्ट की।